हमारे साथ बातचीत करने के लिए कांग्रेस सांसद Gurjeet Singh Aujla साहब हैं। सर, जिस तरह से दो घुसपैठिए घुस जाते हैं, हंगामा होता है, आप वहां मौजूद थे, क्या कुछ हुआ बताइए।
बिल्कुल, जब हम बैठे थे पार्लियामेंट में, जीरो आवर चल रहा था, हाउस एडजर्न होने का था, तो उस समय एकदम वहाँ हल्ला गुल्ला होता है, ऐसे होता है कि जैसे अटैक हो गया कि दो आदमी ऊपर से छलांग लगाते विजिटर गैलरी से। तो मैं तो अभी बैठा ही था, मेरी, मेरा ध्यान उनके ऊपर जाता है, तो वो भागते हैं स्पीकर की तरफ चेयर के ऊपर से और कुछ खोलने की कोशिश करते हैं। तो हमने उनको ललकारा, आगे से सांसद लोग हनुमान बेनीवाल और भी दो चार थे, उन्होंने आगे से उसको घेर लिया। तो मेरे को पता था एक आदमी पीछे है, वो वहाँ छिप गया, उसने अपना जो भी बम था, स्मोक था, वो निकाल लिया पैर से और उसने वो लहराना शुरू कर दिया। तो वो नारेबाजी करने लगा, तो लोकतंत्र में कि बहाल करो, तानाशाही मुर्दाबाद। तो वो आगे बढ़ने लगा। फिर मैंने आगे होकर उसको दबोच लिया और वो बम छीन कर जो भी था, मैं बाहर की तरफ भागा और बाहर उसको फेंक दिया। तो यही एक समय था और एक, एक, एक डेढ़ मिनट की बात हुई सारी। ऐसे लगा था कि जैसे कोई हमला हो गया है पार्लियामेंट के ऊपर।
एक पीली गैस भी छोड़ी गई, आपके हाथ में भी ये पीला निशान है, क्या था? थोड़ा ज्वलनशील था, आंखों में जलन वगैरह?
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, वो अभी, अभी थोड़ा थोड़ा महसूस हो रहा है क्योंकि एकदम बहुत ज़्यादा धुआं हो गया था येलो कलर का, और वो जब उधर से छीना वो एक पाइप की तरह लंबा था, बम की तरह था, तो उस समय तो पता नहीं क्या था, लेकिन हमने उसको छीन कर बाहर फेंकना ही अच्छा समझा क्योंकि वहाँ सांसद लोग थे, स्पीकर की तरफ वो बढ़ रहे थे, स्पीकर मतलब जो वहाँ बैठता है, तो वो फिर एक डर, डर का माहौल तो था ही उधर। लेकिन जब हमने उनको रोका, हमने को वो ध्यान में नहीं था कि क्या हो रहा है, क्या होगा क्या नहीं होगा, वो तो अलग बात थी, क्योंकि अब हमें तो पता नहीं था उनके पास क्या है क्या नहीं है। लेकिन हमने यही सोचा कि इनको किसी तरह भी इनको रोका जाए आगे से।
आप लोगों ने पकड़ा, फिर मारपीट का भी video सामने आया, आपका भी, आपने भी बहुत बहादुरी दिखाई, आपका भी नाम सोशल मीडिया में बड़ा चर्चा में है कि जो भी किया आपने, डर नहीं लगा उस वक्त कि कुछ भी हो सकता है? और आज जब 22 साल पूरे हो रहे हैं संसद हमले पर, आज ही के दिन ऐसी घटना हो गई।
बिल्कुल, देखो डर लगा होता तो शायद वहाँ नहीं जाते। ये तो परमात्मा की बख्शिश है हम लोगों के ऊपर, चाहे बॉर्डर की बात हो चाहे देश की आज़ादी की बात हो, हमारे पुरखों से ये बातें हैं। हम ये चीज़ सोचने की बात नहीं कि सोच के जाना है या नहीं जाना, सोचते तो फिर तो हम वहाँ छुप जाते कि हमला हो गया है, लेकिन हमने उनको पकड़ना ज़्यादा बेहतर समझा कि उसको आगे होकर रोकना चाहिए। तो आज का दिन उन्होंने चुना है, वो मीडिया पे भी बात कर रहे, सोशल मीडिया पे था कि हम तेरह को ये करेंगे वो करेंगे, तो वो उन्होंने कुछ किया। अब इसकी तो तहकीकात करके सरकार बताए कि ये कौन लोग थे, कैसे आए, कैसे ये इकट्ठे हुए, क्या उनका मंशा था।
राहुल जी भी वहाँ खड़े हुए थे, सीना तान कर खड़े थे, सोशल मीडिया पर वो तस्वीरें सभी ने देखी।
बिल्कुल, राहुल जी आगे बैठे हुए थे, मैंने तो उस समय नहीं देखा कि वो कहाँ, मतलब आगे आ चुके थे, पहले नहीं थे, लेकिन वो उसी समय आगे आए जब थोड़ा देर पहले जब मैं पार्लियामेंट में बोल रहा था। तो मैं तो, मेरा ध्यान तो उन्हीं की तरफ था, मेरा तो टारगेट वही था कि इनको किसी तरीके से इनको रोका जाए, हम तो उनकी तरफ भाग गए। तो इन राहुल जी जितने भी फ्रंट रो पे बैठते हैं, इनका ध्यान स्पीकर की तरफ होता है, इनको नहीं पता पीछे क्या हो रहा है, इनको तो समझ नहीं आया क्योंकि एक मिनट का सारा काम था, एक मिनट में हमने उनको पकड़कर तो वो सारा छीना, जब उनसे छीन लिया। तो राहुल जी बिल्कुल वो फैमिली जैसी है, जैसे उनके परिवार में है, तो बिल्कुल वो बहादुरी तरीके के साथ वहाँ खड़े रहे। और मतलब उनके जो सारा मंजर था वो तो एक बार ऐसा ही था कि भाग जाओ जो भाग सकता है पार्लियामेंट से। वो तो इसी तरह लग रहा था कि कोई अब हमला हो गया है।
लेकिन वो खड़े होकर देखते रहे।
बिल्कुल वो देखते रहे, बिल्कुल उन्होंने देखा है, मैंने भी ये मीडिया पे देखा क्योंकि मेरे को पता ही नहीं चला। हम तो उनको पकड़ने के चक्कर में रह गए ना कि उनको पकड़ना है, हम तो उनको पकड़ कर बाहर ले गए, तो वहाँ ही मीडिया के साथ वो जो Police के उनके हवाले किया सब।
सुरक्षा की कितनी बड़ी चूक देख रहे हैं आप, क्योंकि आज ही के दिन हमला हुआ, पहली बात तो ये देखी जा रही है। दूसरा, जब नया संसद भवन बनाया गया तो उसमें एक बात बड़ा मजबूत, उसमें एक पक्ष दिया गया कि इस नए संसद भवन में सुरक्षा ज्यादा चाक चौबंद होगी, लेकिन सुरक्षा तो धराशायी हो गई।
नहीं, बिल्कुल सुरक्षा नहीं है। ये हमने पहले भी इससे बात की है कि जैसे लोगों को आना जाना है, ये नहीं पता चलता पीए कौन है, मीडिया वाला कौन है, सब लोग डेढ़ दो सौ आदमी लोग इकट्ठा कर रहते हैं, वहाँ से सबने गुजरना है। थोड़ी जगह है जहाँ से राज्यसभा लोकसभा के लिए लोग निकलते हैं, सामने एक गैलरी है, उसके विजिटर भी वहाँ से जाते हैं। तो ये सारी बातें सुरक्षा की चूक की तो हमें खदशा था पहले, हमने ये बात पहले भी मतलब लोगों से एम पी ने मिलकर कही कि ये क्या हो रहा है कि इसको थोड़ा थोड़ा टाइट करना चाहिए सिक्योरिटी, और आज के दिन के लिए तो इनको बहुत ज़्यादा टाइट करनी चाहिए थी।
सरकार की लापरवाही दिखी।
तो ये लापरवाही की वजह से ही हुआ है ना, ये तो लापरवाही वजह नहीं होती तो ये वो अंदर तक कैसे घुस जाते हैं। लेकिन फिर भी हम कहते हैं कि राजनीति से ऊपर उठकर Congress Party मजबूती के साथ देश के साथ खड़ी है, क्योंकि Congress Party ने देश को आज़ादी करा दिलाने से लेकर हर जगह मजबूती के साथ देश की दुश्मन ताकतों के साथ लड़ाई की है। और जो भी सरकार होगी, Congress Party हमेशा ही देश के साथ, देश से जो ताकत लड़ेगी दुश्मनों के साथ, उसके साथ Congress Party हमेशा खड़ी है। तिरंगे की बहाली के लिए Congress Party हमेशा खड़ी है।
आखिरी सवाल सर कि इसमें एक बीजेपी नेता का नाम सामने आ रहा है, बताया जा रहा है जो दो लोग अंदर गए उनके रेफरेंस से गए, उन्होंने ही उनका विजिटर पास बनवाया था। सवाल ये खड़ा हो रहा है कि पहले तो बीजेपी के नेता का नाम सामने आ रहा है, दूसरा कि अगर कोई और नेता होता, किसी दूसरी पार्टी के नेता होते, अगर वो किसी धर्म विशेष से जुड़े हुए होते तब क्या होता?
देखो, पहली बात तो ये है कि मैं उसको अपना कलीग गिनता हूँ, तो कोई बात नहीं, हमसे भी लोग पास लेते, किसी ने उससे ले लिया होगा, लेकिन फिर भी तहकीकात होना चाहिए। मैं शुक्रिया करता हूँ परमात्मा का, मैंने पहले भी बोला है कि कोई मुसलमान से नहीं हुआ, किसी सिख से नहीं हुआ, पता नहीं ये कहाँ का कहाँ जोड़ देते आज। तो आज ये मतलब परमात्मा का शुक्र है, हम तो वो भी गलत हैं जिन्होंने किया है, लेकिन ये इस बात को सरकार को भी ये सुने और सरकार सोचे कि ये जब देश की बात होती है, इसको किसी समुदाय के साथ मत जोड़ो, किसी जात के साथ मत जोड़ो। अब जो अपोजिशन की पार्टी के मेंबर से बना होता तो आज तक, आज अभी तक तो अपोजिशन पार्टी का मेंबर भी पकड़ा होता है इन्होंने, Police के साथ ले जाना था। ये बातें सरकार को सीखने की ज़रूरत है कि ये जो दुश्मन लोग होते हैं, जो, जो आतंक फैलाना चाहते हैं, उनके लिए कोई नहीं होता, वो किसी भी रास्ते से निकल सकते हैं, लेकिन आपने सबको मजबूती के साथ देश के साथ खड़े होना है।